Hi everyone, welcome back to code step by step. मैं हूं anil sidhu। Node JS के इस पार्ट में हम लोग बात करने वाले हैं post api कैसे बना सकते हैं विद MySQL। लास्ट की वीडियो के अंदर हमने गेट एपीआई बनाना सीखा था, उससे पहले हम लोगों ने कनेक्शन बनाना सीखा था Node JS और MySQL का। वो दोनों वीडियो नहीं देखी हो तो देख लेना, बिकॉज ये कंटिन्यूस सीरीज है। लास्ट वाली दोनों वीडियो से आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा, पूरी हेल्प मिलेगी। सो, इस वीडियो में क्या क्या करेंगे, एक राउट बनाएंगे एपीआई के लिए, उसके बाद में हम लोग MySQL के अंदर डाटा को इंसर्ट करेंगे। दो तरीके से इंसर्ट करेंगे, पहले स्टैटिक डाटा और बाद में हम लोग पोस्टमैन से डाटा को सेंड करेंगे और उसको इंसर्ट करेंगे, और लास्ट में इंटरव्यू क्वेश्चन भी डिस्कस करेंगे। सो, स्टार्ट करते हैं पहले पॉइंट के साथ में। सबसे पहले हम लोग राउट बनाते हैं। जैसा कि मैंने आपको बताया था, लास्ट वाली वीडियो का कोड भी इसके अंदर यूज होगा। ये हमारी गेट एपीआई का कोड है, सेम यहाँ पे मैं post api कोड लिखता हूँ, ऐप डॉट पोस्ट, और इसका भी हम लोग सिंपली राउट डिफाइन करेंगे। सेम राउट हो सकते हैं अगर हमारे मेथड अलग अलग हैं, तो यहाँ पे गेट मेथड है, यहाँ पे पोस्ट मेथड है, तो सेम राउट हो जाएगा, कोई प्रॉब्लम नहीं है। उसके बाद में ये बेसिकली एक इंटरव्यू क्वेश्चन बनता है, ऐसा पूछा जाता है बहुत बार कि क्या आप लोग अगर मेथड अलग अलग हैं तो राउट सेम रख सकते हो दो एपीआईज का? आंसर है हाँ, बिल्कुल रख सकते हैं। और उसके बाद में हम लोग यहाँ पे रिक्वेस्ट और रिस्पॉन्स बनाएंगे। यहाँ पे मैंने रिक्वेस्ट बना ली है, रिक्वेस्ट पैरामीटर और ये रिस्पॉन्स पैरामीटर, ठीक है। और यहाँ पे हम लोग हमारा कोड लिखेंगे एपीआई को इंसर्ट करने का, एपीआई के थ्रू डाटा को इंसर्ट करने का, बट पहले स्टैटिक डाटा को इंसर्ट करेंगे। सो इंसर्ट करेंगे कहाँ, मैं ये भी दिखा देता हूँ आपको। यहाँ पे आप देख सकते हो टेस्ट नाम से हमारा जो डेटाबेस है, लास्ट वीडियो के अंदर भी ये डेटाबेस यूज़ करा था, और उसके अंदर यूजर्स नाम से जो टेबल है उसके अंदर दो एंट्रीज हैं। इसके अंदर थर्ड, फोर्थ, फिफ्थ ऐसे बहुत सारे एंट्रीज हम लोग कर पाएंगे इस वीडियो के बाद में। सो, अच्छा, अब हमारा पॉइंट क्या रहता है कि सबसे पहले हम लोग एक स्टैटिक डाटा लेते हैं, उसको इंसर्ट करेंगे, ठीक है। सो मैं यहाँ पे लेता हूँ कॉन्स्ट डेटा इक्वल टू, इसके अंदर आपको ना जेसन में डाटा को डिफाइन करना होता है। जैसे कि मैं चाहता हूँ कि मैं यहाँ पे नेम, पासवर्ड और यूजर नेम तीन फील्ड लूँ। आईडी क्यों नहीं लेनी, बिकॉज ये ऑटो इंक्रीमेंटेड है, अपने आप आईडी बढ़ती रहेगी। सो मैं यहाँ पे लिखता हूँ नेम, और नेम में यहाँ पे लिख लेता हूँ लेट से भास्कर। आफ्टर दैट मैं यहाँ पे लेता हूँ पासवर्ड, एंड पासवर्ड लिख देता हूँ लेट से थ्री जीरो थ्री जीरो। उसके बाद में होगा हमारा यूजर टाइप, और यूजर टाइप मैं ले लेता हूँ अभी के लिए लेट से विजिटर, ठीक है। ये हमारा यहाँ पे जो डाटा को इंसर्ट करना है वो हमारा डाटा रेडी हो गया। अब हम लोग क्वेरी बना लेते हैं। सो उसके लिए हम लोग क्या करना पड़ेगा, सिंपली आप चाहो तो लिख सकते हो। कॉन्स्ट लेने के लिए अभी आपको जरूरत नहीं है, just simply take a con which is connection query, और इस क्वेरी के अंदर आप लोग सबसे पहले क्वेरी क्या डालोगे वो यहाँ पे लिख सक, लिख सकते हो, जैसे कि इंसर्ट इनटू टेबल नेम, हमारी टेबल नेम क्या है, यूजर्स, और उसके बाद में हमें वैल्यू सेट करनी है। तो यहाँ पे ये एक्चुअली सिंटैक्स है, मैं आपको दिखा भी सकता हूँ। आप सोच रहे हो कि यार ये सिंटैक्स मैं कहाँ से लेके आ रहा हूँ, तो यहाँ पे देखिए ये पैकेज जो हम लोग यूज़ कर रहे हैं MySQL के अंदर एंटर करने का, तो यहाँ पे मैं लिखता हूँ इंसर्ट इनटू, तो ये देखिए एग्जैक्ट सेम क्वेरी मिलेगी, ये पोस्ट वगैरह को एंटर कर रहे हैं, सो सेम ऐसी क्वेरी मिलेगी। ये एक्चुअली इसका स्टैंडर्ड है डेटाबेस के अंदर डेटा को एंट्री करने का। आफ्टर दैट हम लोग क्वेश्चन मार्क लगाएंगे और सेकंड पैरामीटर रहेगा हमारा डेटा जो हम लोग इंसर्ट कर रहे हैं। थर्ड पैरामीटर क्या रहेगा इसके अंदर, मैं यहाँ पे स्पेसेस दे देता हूँ थोड़े थोड़े। यहाँ पे थर्ड पैरामीटर एक फंक्शन होता है बेसिकली, यहाँ पे मैं एक इस तरीके से फंक्शन लिख देता हूँ और इस फंक्शन के अंदर बेसिकली तीन पैरामीटर होते हैं। फर्स्ट एरर, अगर आपके पास कोई एरर आता है तो वो एरर आप कंडीशन दिखा सकते हो। सेकंड वन रिजल्ट और थर्ड वन होता है फील्ड, फील्ड्स, ठीक है, इस तरीके से। सो, अब हम लोग यहाँ पे क्या चेक करेंगे कि अगर हमारे पास कोई एरर आ रहा है तो मैं यहाँ पे चेक करता हूँ इफ एरर, अगर एरर आ गया तो क्या करना है, हम उसको थ्रो कर देंगे। ये जो थ्रो है ना, ये MySQL वगैरह का नहीं है, ये जावास्क्रिप्ट, और अभी हम Node JS में काम करें तो Node JS का कीवर्ड बोल सकते हो। जब एरर में थ्रो करनी होती है, जो एरर आएगा वो लोग हम लोग थ्रो कर देंगे, राइट। एंड आफ्टर दैट अगर सब कुछ सही काम करता है तो हम लोग रिस्पॉन्स करेंगे, रिस्पॉन्स डॉट सेंड, और सेंड में हम लोग क्या भेजेंगे, रिजल्ट, जो भी हमारा रिजल्ट आएगा इस तरीके से, ठीक है। सो ये हमारी एक जो परफेक्ट post api है वो बन गई है, बट डाटा स्टैटिक है। ये वाला जो डाटा हमने यहाँ पे स्टैटिक लगाया ना, इसको थोड़ी देर में अभी इस वीडियो के अंदर ही मैं आपको पोस्टमैन से भी लेके दिखाऊंगा, ठीक है। बट अभी के लिए इसको जस्ट वैसे यूज करते हैं। आ, मैं एक अलग से राउट बनाता हूँ नया, इसको मैं यहाँ पे नाम देता हूँ पोस्ट, और मैं इसको हिट करता हूँ। और हिट करने के लिए मैं सबसे पहली चीज़ जो करनी होगी, इसको अप करना होगा, तो मुझे इसको रनिंग कंडीशन में लेके आऊँगा मैं भी इसको अब लिखूंगा नोडमोन, और नोडमोन आते सबसे पहले यहाँ पे ऐड आ गया। सो देख लेते हैं प्रॉब्लम क्या है। एक्चुअली प्रॉब्लम ये है कि मुझे यहाँ पे कोलन यूज़ करना है, क्योंकि मैंने बाय मिस्टेक इक्वल टू लगा दिया। सो, अब देखते हैं हम लोग, जैसे मैं यहाँ पे एंटर करता हूँ तो यहाँ पे देखिए 200 और सेवन्थ रो इंसर्ट आ गई। इंसर्ट इंसर्ट आईडी सेवन क्यों आई है, यहाँ पे थर्ड आनी चाहिए आप बोलोगे। देखो ये वीडियो में बनाने से पहले मैं कुछ टेस्टिंग कर रहा था, तो इसके लिए यहाँ पे मैंने तीन चार रोज इंसर्ट करके मैंने उनको डिलीट कर दिया था, ठीक है, इसलिए यहाँ पे सेवन्थ आ गया। अब अगर आप लोग नई एंट्री करोगे तो एट्थ आ जाएगा अपने आप ही, ठीक है। सो अब जो ये डेटा है हमारे पास, इसको मैं पोस्टमैन के थ्रू लेके आता हूँ, ठीक है। आपको यहाँ पे क्या करना है, जस्ट ऐसा ही रखो, इतना कोड रहने देते हैं अभी के लिए। इसको हम लोग पोस्टमैन से सेंड करते हैं। चाहो तो जो पोस्टमैन का है ना, आप यहाँ पे मैनुअल भी लिख सकते हो। मैं पेस्ट इसलिए कर रहा हूँ ताकि हमारा थोड़ा सा टाइम सेव हो जाए।
मैं इसको पेस्ट करूंगा यहाँ पे, और पेस्ट करने पे भी मुझे थोड़े से चेंजेस करने पड़ेंगे। नेम भी मुझे यहाँ पे कोट्स के अंदर डालना पड़ेगा, ये एक्चुअली पोस्टमैन का स्टैंडर्ड होता है, इसके लिए हम लोग कुछ नहीं कर सकते, और डबल कोट्स में लेना पड़ेगा। आफ्टर दैट यूजर भी हमको डबल कोट्स में लेना पड़ेगा, यूजर टाइप भी। अब परफेक्टली ठीक है, सेमीकोलन नहीं आएगा। अब अच्छा, मैं इंसर्ट करने से पहले नाम चेंज कर देता हूँ, मैं यहाँ पर लिख देता हूँ सैम, और पासवर्ड कर देता हूँ 4040, और यहाँ पर लिख देता हूँ एडमिन, जो हमको चेंज करना वो चेंज कर सकते हैं। बट इंसर्ट करने से पहले जो हमारे पास डेटा आएगा ना, इसको हमें गेट करना पड़ेगा पोस्टमैन से। तो वो हम गेट कैसे कर सकते हैं, उसके लिए क्या होता है, सिंपली रिक्वेस्ट डॉट बॉडी, उसके अंदर डाटा आएगा हमारा कंप्लीटली। लेकिन ये जो रिक्वेस्ट टू डाटा ना इस तरीके से नहीं गेट कर सकते, उससे पहले हमें ऊपर यहाँ पे जो डाटा होता है उसको पार्स करना पड़ता है जेसन फॉर्मेट में। तो क्या करेंगे हम लोग यहाँ पे ऐप डॉट यूज, ये एक्चुअली स्टैंडर्ड सिंटैक्स होता है जो हमारे पास बॉडी के अंदर डाटा होता है उसको पार्स करने का। तो यहाँ पे लिखेंगे हम लोग एक्सप्रेस डॉट जेसन, और जेसन बेसिकली फंक्शन होता है। सो आई होप अभी इसके अंदर कोई एरर नहीं है, परफेक्टली काम करेगा। और एक बार मैं इसको अब इंसर्ट करके देखता हूँ। जैसे मैं यहाँ पे इंसर्ट करूंगा, यहाँ पे 200 आया, दैट मीन्स जो नई एंट्री है इंसर्ट आईडी 8 हो चुकी है। यहाँ पे हम लोग देखते हैं कि क्या हमारे पास इंसर्ट आईडी 8 हो चुकी है, यस। तो ये हमारे पास एक नई एंट्री भी आ गई है। तो इस तरीके से आप लोग न्यू एंट्री भी कर सकते हो। So that's all for this video. Interview question ये पूछा जा सकता है कि क्या आप लोग Node JS की हेल्प से डेटाबेस भी क्रिएट कर सकते हो, जो हमने यहाँ पे डेटाबेस क्रिएट करा है। आंसर होगा हाँ, बिल्कुल कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। और लास्ट वीडियो के अंदर मैंने एक और क्वेश्चन पूछा था, क्वेश्चन ये था कि क्या हम लोग Node JS के अंदर, एक Node JS के अंदर दो डेटा, डेटाबेस से कनेक्शन कर सकते हैं? आंसर होता है हाँ, बिल्कुल कर सकते हैं, इसमें भी आपको कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। So thank you so much for watching this video.